हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल पियाएस्ट आज हम बात करने वाले हैं अर्थराइटिस के बारे में देखिए अर्थराइटिस होता क्या है इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती है इसका क्या उपचार है इसके क्या एक्यो प्रेशर पॉइंट है आज मैं आपको सा जोड़ों में सूजन आ जाती है जोड़ लाल हो जाते हैं जिसमें बहुत ज्यादा दर्द होता है गुटनों में से कट-कट की आवाज आती है अब इस चीज को मैं पूरे विस्तार से पूरी डिटेल से आगे चलके बताऊंगे अगर इसमें से आप लोगों को किसी तरह की कोई भी परेशानी है तो यह वीडियो है आप लोगों के लिए वीडियो को लास्त तक देखना ना भूलें और दूसरी चीज मेरे अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो इसे कर दीजिए का लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दब जो जोड है उसमें वात भर जाती है और उसमें दर्द होने लगता है जैसे मानिये यह उंगली है इसका यह जोड है तो अर्थराइटिस में क्या हो कि इस जोड में दर्द होगा यह जोड पूरा लाल हो जाएगा और इसमें सूजन आ जाएगी तो यह अर्थराइटिस या लाने की गठिया अब यहीं smilworth की होती है कियो कॉन कॉन सी होती है एक तो buffalo arthritis होता है और दूसरा OSTRIO arthritis होता है ऑव और स्टृरियों होता है कि इसमें जोडों में दर्ब होने लगता है सारे जोड़ जितने भी आपके शरीर में जोड़ हैं वो सभी बहुत जादा दर्द करने लगते हैं उनमें सूजन आ जाती है और जो जोड़ हैं वो बहुत जादा लाल हो जाते हैं जो बहुत जादा दर्द करते हैं जिनमें असहनिये दर्द होता है और सर्दियों में तो इनमें बहुत ही जादा द arthritis देखेभाव कांदेश लोगता है उसके बीच में जो काटिलेज होता है छो Estoy fight होता है वह दिर दिर करके घिशब जाता है तो जिसकी वजह से जो घुटने होते हैं lira और नीचे दौनों का जो उपर और नीचे का भाव होता है उसके बीच में जो काटिलेज होता है वह घिस जाता है जिसको आप घ्रीस खत्म भी कहें देते हैं अब क्या करना होता है कि इसमें जब़ेंट जाती है यह जाता है उस समय में आपको ऑसर्टिओ अर्थराइटीज हो जाता है और गुटने हैं आपस में रगण खाने लगते हैं और बहुत ज्यादा दर्द होता है कट कट की आवाज भी आती है और जो ऑस्ट्रियो अर्थ्राइटिस है इसको कहते हैं कि हड्डियों का कोखला पन और जो अर्थ्राइटिस है वह होता है गठिया बाय तो मैंने दोनों चीजे आपको अलग-अलग बता दी है अब यह होता ही क्यों है देखे इसके बहुत सारे कारण है कि कई वार तो देखे इसके नाम से ही आप लोगों को पता लगता है कि यह गठिया बाय याने की वात से रिलेटिड एक रोग है जो की शरीर में वात जादा बनने की वज़े से आपको हो गया है अब दूसरा का तक या तो ऐसा होता है कि फुल टाइम तक मतलब बहुत छेचे साथ साथ घंटे कंटिन्यू बैठे ही रहना उठना बैठना नहीं सिरफ बैठे ही रहना या जरुत से जादा मेहनत करना या गलत खान पान और कई बार तो ऐसे होता है कि हमारे माता-पिता को यह परेशानी होत अब आप इसको खतम कैसे कर सकते हैं कैसे क्या इलाज है इसका इलाज है कि आप लोगों को प्रोटीन कैल्शियम और विटमिन इनसे युप्त खाना खाना है व्यायाम करना है वॉक करनी है दोड़ नहीं लगानी है और दूसरी चीज आपको क्या करनी है देखिए इसका ऑस्ट्रो अर्थ्राइटिस की प्रॉब्लम है जिसकी वज़े से जो आप कार्टिलेज है वो घिस चुका है और आपके गुटनों में से अवाज आती है कट-कट की चलने फिरने में बहुत ज्यादा दर्ड होता है तब आप क्या करेंगे कि आपको तेल बनाना है कौन सा तेल मेठी दाना आधा चम्मच जो आप काले वाले तिल होते हैं वह वाले तिल लेलेने हैं तीसरी चीज इसमें तीन से चार कली लैसुन की काटकर डाल देनी है और पांचवी चीज इसमें आप थोड़ा सा एक पैकेट केसर आता है जो कि दस रूपे का आता है आप मार्केट से ले आएंगे वो पूरा पैकेट आप इस तेल में डालें उसके बाद आप क्या करेंगे के इसमें थोड़ा सा हीन और उड़द की दाल ये सारी चीजें आप उसमें मिला लें थोड़ा सा हीन से मतलब है दो से तीन चुटकी और उड़द की दाल आदा चमच काली वाली उड़द इन सारी चीजों को आप मिक्स कर लेंगे किसमें तेल म बेजान फ़ी नहीं को सीब नहीं करके लिए था स्टोब के अपटे साटाटार इन्हें अपने जोडू पर जैब माणने के गुटने के जोड है जोड दर्द करते हैं या फिर उंगलियों के जोड़ हैं वो दर्द करते हैं तो आपको क्या करना है इन जोड़ों पर उस तेल से मालिश करनी है तो आपको बहुत ही जल्दी आराम आएगा अब आपको खाने और पीने में क्या क्या चीज़े लेनी है देखिए आपको इसके इलाज के लिए बताती हूँ मैं पहले क्या चीज लेनी है इसके लिए आपको रात के समय में मेथी दाना भिगो देना है एक गलास पानी में कांच के गलास में ध्यान रखिएगा कांच का हो मिट्टी का हो चीनी मिट्टी का हो लेकिन किसी भी मैटल के बरतन में मेथी दाना है उसे बिलकुल भी ना भिकोएं चीक है कितना भिगोना है एक चौथाई चमच भिगो दें और उसे सुभह शौच जाने के बाद पी लें तो इससे क्या होगा कि आपके जो कर्डिलेज घिस चुके हैं वह वापस से बनने लगेंगे और आपको दर्ड नहीं होगा दूसरी चीज आप थोड़ा सा चूना कितना थोड़ा सा बिलकुल चने के दाने के वराबर चूना लें लसी में फैंट कर खा लें आप उसे लसी में फैंट कर खा लें मिला कर खा लें कब दुपहर क समय और उस लस्सी में थोड़ी सी अजवाइन भी डाल लें तो इससे जो मेथी डाना है उससे जो आपको दर्द होता है कटकर की आवाज आती है वो ठीक हो जाएगी गुटनों में से या जोडों में से और चूना जो की कैल्शियम को बहुत ही अच्छा सबसिट्यूट है कैल की बार लेना है ठीक है दूसरी चीज आपको पेट साफ करना बहुत ही जरूरी है अब पेट साफ करने के लिए आपको क्या करना है उस पे में वीडियो बना चुती हूँ लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी आप देख लीजीगा अब आपको क्या खाना ह और क्या नहीं खाना है देखी खाने में आपको वो सारे चीजे खानी है जो अमलिये नहीं होकर के शारिये होती है शारिये कौन सी चीजे होती है जिनका जूस नहीं निकल सकता वो सारे चीजे शारिये होती है लेकिन बैंगन बिल्कुल भी ना खाए ठीक है दूसरी चीज अब आपको क्या नहीं खाना है कड़ी, गोबी, अचार, चावल, दही, केला, उडद की डाल, यह सारी चीजे आपको नहीं खानी है, बिल्कुल भी नहीं खानी है, तो इस तरह से आप अपनी ऑस्ट्रो अर्थ्राइटिस या फिर किसी भी तरह का अर्थ्राइटिस गुटनो झाल, बिल्कुल है करता है, तो एल झाय है, बिल्कुल झाल, झाल, बिल्कुल झाल, प्जादिस गज तक एम उड़ी, की रिंद रगरे जिल्कुल.